एज बढ़ने के साथ एक्सपीरियंस का होना, वहीं रेगुलर इन्वेस्टमेंट रखने से भी एक्सपीरियंस गेन करना, दोनों ही केस में आपको हार्डवर्क और स्मार्ट वर्क का अनुभव होता है। चलिए बढ़ते हैं आज के कंपनी शेयर की तरफ, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Uttam Value Steel कंपनी की हम हर एक रिसेंट न्यूज़ को कवर करते आए हैं, चाहे फिर वो डीलिस्टिंग से रिलेटेड हो, शेयर सस्पेंशन के रिगार्डिंग या फिर केस फाइल करने तक। इसी बीच मैंने आपको ये भी बताया था कि अगर कोई चाहे तो फिर Uttam Value Steel के लॉस को आप सेट ऑफ करने की सोच सकते हैं, चाहे वो इन्वेस्टमेंट किसी आईपीओ के थ्रू हो या फिर ऐसी कंपनी सर्च करके जो शॉर्ट टर्म पीरियड में आपको मल्टी बैगर तक का रिटर्न दे सके, क्योंकि आप अपनी रेगुलर इन्वेस्टमेंट को तो अफेक्ट नहीं कर सकते एक शेयर के पीछे, लेकिन उम्मीद जरूर रखें शायद फ्यूचर में पैसा वापसी आ जाए। इसी बीच हमने करीब 30 पेनी स्टॉक्स को डिस्कस किया, जहां पर इन्वेस्टर्स ने सिर्फ प्रॉफिट बुक किया। Uttam Value Steel कंपनी की बात करें तो फिर एग्जैक्टली शायद ही आपको कोई बता पाएगा कंपनी रिलिस्ट होगी या फिर डीलिस्ट, क्योंकि लिक्विडेशन प्रोसेस की तरफ तो है ही। देखो, सिंपल वे में समझने की कोशिश करते हैं। मानो मैंने आपसे अपनी कंपनी चलाने के लिए थाउजेंड करोड़ का लोन लिया। अब कोई अपना पैसा देगा तो वो बेवकूफ़ तो है नहीं कि बिना सिक्योरिटी के दे देगा। सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी होने के बाद मेरे को आपसे थाउजेंड करोड़ मिल जाते हैं। अब मैं आपको इस लोन अमाउंट पर इंटरेस्ट भी दूंगा। मेरा बिजनेस अच्छा चलता रहा और मैं इस डेट बर्डन को कम करते हुए 700 करोड़ पर ले आया, लेकिन कुछ टाइम बाद मेरे को बिजनेस में लगातार लॉस होने लगा। अब मैं इंटरेस्ट पेमेंट देने में डिफ़ॉल्ट करने लगा। हालांकि आप कुछ टाइम बाद ज़रूर बोलेंगे कि सर मेरा इंटरेस्ट अमाउंट आपकी तरफ से पेंडिंग है। ऐसा नहीं होगा कि आप मेरे को टाइम नहीं देंगे, क्योंकि मेरा पेमेंट का ट्रैक अच्छा रहा है, फिर भी मैं आपको इंटरेस्ट पेमेंट नहीं कर पाता। जब अर्निंग्स होंगी नहीं तो कहाँ से करूँगा। अब मेरी दिक्कतें बढ़ने वाली हैं। आप मेरे को कोर्ट में घसीटेंगे, कई केस में तो एक अमाउंट पर सेटलमेंट भी हो जाता है, फिर लास्ट में लिक्विडेशन प्रोसेस की तरफ जाना पड़ सकता है, जहां पर मेरे को अपनी एसेट्स को बेचकर आपकी पेमेंट करनी होगी। इसी बीच लिक्विडेशन प्रोसेस में आखिरी नंबर मेरे शेयर होल्डर्स का होगा। कुछ बचेगा या फिर नहीं, कहा नहीं जा सकता। वापसी से उत्तम वैल्यू कंपनी की तरफ आते हैं। ये कोई पहली कंपनी तो है नहीं, इससे पहले भी काफ़ी सारी कंपनी आई थी और चली भी गई। माना कि आप सभी का पैसा यहाँ अटक कर रह गया, लेकिन एक ग्रुप अभी तक इस पर काम कर रहा है, शायद पैसा मिल जाए या नहीं। एनसीएलएटी दिल्ली में भी केस फाइल हुआ था। हियरिंग डेट को लेकर भी आपके मन में सवाल होंगे, जिनको हम कवर करते रहेंगे जैसे ही मेरे को पता चलेगा मैं आपको इंटीमेट कर दूंगा। वैसे ग्रुप मेंबर से मेरी बात हो नहीं पाई, ये कंपनी लिक्विडेशन प्रोसेस को पूरा करेगी या नहीं, इसके रिगार्डिंग मेरे को नहीं पता। मैं सिर्फ रिसेंट न्यूज़ को ही कवर करता आया हूं और करता रहूंगा। मे बी आज या फिर हो सकता है दो से तीन दिन के अंदर कुछ पता चल जाता है तो मैं आपको बता दूंगा। बाकी आप अपनी फ्यूचर प्लानिंग को अफेक्ट ना होने दें, रेगुलर काम करते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.